हेलो दोस्तों, मैं मिस्टर डवी आज एक और वीडियो लेकर आया हूँ जो पार्ट टू है सर्विस डेस्क का। पहले पार्ट वन में मैंने आपको बताया था कि कैसे उसे इंस्टॉल करते हैं और कैसे उसको पोर्ट वोर्ट चेंज करके कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं हर एक एक चीज़ के तरीके मिनिमल और जीयूआई में भी। तो ये देखिए, ये पैनल है इसका, कुछ इस तरह से आपको दिखता है जैसे कि मैंने इंस्टॉल किया था उस। अब यहाँ पे आप कलर सब कुछ इसके हिसाब से आप चेंज कर सकते हैं। तो मैं इसमें आपको सारा कुछ बताऊंगा कि आईटी रिक्वेस्ट, आईटी से रिलेटेड होता है, असेट्स और एचआर पोर्टल से रिलेटेड जो भी है, बहुत सारी चीज़ें होती है। कैप का ऑप्शन भी इसमें होता है, वो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए कितने सारे ऑप्शंस हैं, मैसेज जैसा लुक देता है ये। आपको कोई न्यू टिकट रेज करनी है, चेंज पासवर्ड का देखो ऑप्शन है, यहाँ पे आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। जैसा कि मैंने लास्ट पिछली वीडियो में बताया था कि मैं पार्ट टू में सारी चीज़ें बताऊंगा इसके बारे में, इसे कैसे मैनेज करते हैं। और प्रोजेक्ट से रिलेटेड भी है कि आपको कोई प्रोजेक्ट क्रिएट करना है, टास्क में होते हैं एम्प्लॉय के कि क्या आपने टास्क असाइन किया है, कंप्लीट कब हुआ है, तो ये सब रिकॉर्ड रखना बड़ा डिफिकल्ट होता है। तो वो सारी चीज़ें इसमें मैं कवर कर रहा हूँ। आपको और भी कुछ इससे ब-, इसके बारे में जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इससे रिलेटेड और नेक्स्ट वीडियो भी बना दूंगा। मगर प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल और नोटिफिकेशन भी, जो कि मैं कोई भी नई वीडियो बनाऊँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन आए और आ, आप वो वीडियो स्किप ना कर पाएँ, आपसे मिस ना हो जाए। तो ये देखिए कुछ वीडियोस ट्यूटोरियल भी आते हैं, आप वहाँ से भी लर्न कर सकते हैं। जब नया आप सर्वर बनाते हैं तो वहाँ आपको मिल जाता है। तो ये देखिए आईटी, एचआर, फाइनेंस से रिलेटेड, ट्रैवल, कैब, बहुत सारी चीज़ें इसमें ऑप्शंस होते हैं। आप इसे पढ़ेंगे डीपली तो आपको बहुत सारा मिलेगा। देखिए ये एक सर्विस डेस्क इंस्टेंस है, यहाँ से आप एक आईटी का तो एक बाय डिफ़ॉल्ट बना ही रहता है जहाँ पे आपको इंस्टेंस दिखते हैं। आप बाकी इंस्टेंस आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। तो ये स्टेप आपको दिखा। आपको ये लेफ्ट टॉप में एक, अ, डॉट होते हैं, उन पर क्लिक करने के बाद ये आपको मिलेगा। मेरे को भी थोड़ा ढूंढना पड़ा था, मुझे मिला। तो ये देखिए आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिख रहे हैं लाइसेंस से रिलेटेड। तो मैं अगर न्यू इंस्टेंस क्रिएट करूँगा, न्यू इंस्टेंस मतलब एक एचआर के लिए अलग, फाइनेंस के लिए अलग, तो उसके कलर भी उसी के हिसाब से चेंज होते हैं। जैसे ब्लैंक पे तो नॉर्मल ब्लैंक ही इमेज दिख रहा था वहाँ पे। तो मैं अगर ह्यूमन रिसोर्स पे क्लिक करता हूँ तो ये एचआर से रिलेटेड आई लोगो जो इसका बाय डिफ़ॉल्ट आता है वो दे देता है। तो अगर मैं फाइनेंस इस पर करता हूँ फैसिलिटी पे, तो फैसिलिटी से रिलेटेड आइकन दे देगा। फिर मैं ब्लैंक करता हूँ तो नॉर्मल वैसे ही। तो मैं इंस्टेंस का कोई नाम दे दूंगा यहाँ पे। अगर एचआर से रिलेटेड बनाता हूँ तो एचआर नाम लिख दूंगा, आपको जो सही लगे आप वो दे सकते हैं। HR, help desk, anything you think is correct for your name. यहाँ पे आप डिस्क्रिप्शन दे दीजिए जो आपको सही लगता है इससे रिलेटेड। डिस्क्रिप्शन में मैं लिख देता हूँ this is a related for H R. H R से रिलेटेड अगर मैं बना रहा हूँ तो एच आर पोर्टल से रिलेटेड है, मतलब एच आर की लीव, अटेंडेंस, बहुत सारी चीज़ें इसमें ऑप्शन होते हैं, वो आप देख सकते हैं। आपको मैनेज करना पड़ेगा वन बाय वन, आपको इसको डीपली रीड करना पड़ेगा। यहाँ पे देखो बहुत सारे यूज़र ऑलरेडी बने आते हैं बाय डिफ़ॉल्ट, एडमिनिस्ट्रेटर तो होता ही है। आप जब यूज़र क्रिएट करेंगे तो वो आपको मिलेगा। कहाँ से यूज़र क्रिएट करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पे इधर देखिए यूज़र एक एडमिनिस्ट्रेटर तो है ही बाय डिफ़ॉल्ट, जो वो दिखा रहा था वहाँ पे। मैं बैक करके दोबारा से आपको यूज़र पे ही ले जाता हूँ कि यूज़र तो अगर आप क्रिएट नहीं करोगे तो फिर उसको ऐड कैसे करोगे एचआर में, और एचआर से रिलेटेड वो तभी देख पाएगा जब आप एचआर से रिलेटेड उसमें रोल्स यूज़र सब क्रिएट करोगे। तो, तो ये देखिए यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ गए, यूज़र आ गया। बाय डिफ़ॉल्ट जो यूज़र वहाँ दिख रहे थे वो यहाँ पे ऑलरेडी बने हुए थे, इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है। तो यहाँ न्यू पे क्लिक करोगे तो इंपोर्ट भी कर सकते हो आपकी पहले से ही बने हुए हो कुछ नेम, तो वो डायरेक्ट आपको इजी हो जाएगा, आपका टाइम बचा देता है। बहुत सारा नाम फिल करना बहुत डिफिकल्ट होता है, तो आप उसे इंपोर्ट कर सकते हैं। तो मैंने जैसे यहाँ पे एक नेम दे दिया यूज़र का, first name, middle name, last name होता है, वो आप एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे सारे ऑप्शंस है और बहुत इजी दिखाता है यहाँ पे एडिट करने के लिए, तो कोई ज़्यादा डिफ़िकल्ट टाइप का नहीं है। तो लास्ट नेम ने लास्ट नेम और मैं दे देता हूँ यहाँ पे, तो ये लास्ट नेम दे दिया। यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी आपको देनी है, सारे ऑप्शंस हैं। ये ऑप्शंस आप देख रहे होंगे, तो मैं एम्प्लॉय जो भी कोड है आप वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कुछ भी। मैं आपको ऐसे ही टेम्परेरी एग्जांपल के लिए कुछ भी लिख के दे दे रहा हूँ। जॉब टाइटल जो भी उसकी जॉब प्रोफाइल है वो आपको देनी है। और ये दिखा रहा है यहाँ पे डिपार्टमेंट कौन सा है, तो ये आईटी से रिलेटेड है तो आईटी, अगर फाइनेंस से है तो फाइनेंस, जो भी मतलब इंजीनियर है उससे रिलेटेड वो आपको डिटेल फिल कर देनी है। तो ये मैं आपको दिखा दे रहा हूँ डिटेल कैसे फिल कर रहा हूँ मैं इसकी। मोबाइल नंबर आपको उस एम्प्लॉय का ऐड करना है, डिस्क्रिप्शन कि उसके बारे में उससे रिलेटेड जो भी चीज़ है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, क्योंकि नेक्स्ट टाइम अगर आप एचआर पोर्टल पे आते हैं तो आपको क्या उसके बारे में इंफॉर्मेशन इजीली मिल जाए उससे रिलेटेड। तो यहाँ पे मैं इसकी जॉब प्रोफाइल जो भी उसकी डिजिग्नेशन जॉब टाइटल है वो यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। फ़ोन नंबर और भी है अल्टरनेटिव, और मतलब उस बंदे की बिजनेस इम्पैक्ट क्या है, हाई है, मीडियम है, कैसा है, तो इससे ये भी कंफर्म रहता है कि हाँ ये बंदा मतलब बहुत मैटर करता है कंपनी के लिए, तो वो मैंने रखा। अ, तो प्राइमरी ईमेल और सेकेंडरी ईमेल वो आप भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो मैं ये हटा के चलो ये रख देता हूँ ऐसे ही डेमो के लिए। तो, तो मैंने ये ऐसी डेमो के लिए मेल आईडी डाल दी। फिर यहाँ पे आप सेकेंडरी मेल आईडी भी डाल सकते हैं, एसएमएस मेल आईडी भी डाल सकते हैं, और यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा कि वो कौन है, टीम मेंबर है, टीम लीडर है। तो मैं ऐसे एग्जांपल ले लेता हूँ कुछ भी, आप अपने हिसाब से उसे सेलेक्ट करना। ये देखिए यहाँ पे नेम है, एडमिनिस्ट्रेटर है, क्या है, वो आप ले सकते हैं उसको।
तो रिपोर्टिंग मतलब किसको है उसकी, मतलब उसका रिपोर्टिंग मैनेजर कौन है जिसको वो रिपोर्ट करता है, तो वो मैंने सेलेक्ट किया। फिर उसके बाद आ, ये है कि उसको क्या क्या अलाउ होगा, मतलब उसको परमिशंस किस किस चीज़ की होगी, वो देख सकता है नहीं कर सकता है, बहुत सारे इसमें फैसिलिटीज़ आपको मिलेंगी। तो लॉगिन नेम उसका देना पड़ेगा कि वो किस नेम से वो लॉगिन करेगा। उस यूज़र को आप ये यूज़र प्रोवाइड करेंगे, यूज़र लॉगिन नेम, तभी वो एचआर पोर्टल पे लॉगिन कर पाएगा और एचआर पोर्टल पे लॉगिन करके वो वो अपनी रिक्वेस्ट या जो भी उसकी लीव, हॉलीडे या अटेंडेंस वो देखना चाहेगा तो वो वहाँ से देख सकता है। तो ये चीज़ मैं बता रहा हूँ। और एचआर से रिलेटेड ये जो यूज़र कैसे क्रिएट करते हैं, तो ये नॉर्मली मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। अगर आपको इससे भी रिलेटेड वीडियो चाहिए तो वो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं एचआर से रिलेटेड डीपली और बता दूंगा कि अटेंडेंस पोर्टल ये कैसे, मतलब हॉलीडे लीव सब कैसे बनाए जा सकते हैं, कैब बुक करना, ये सारा कुछ रिकॉर्ड, तो ये भी इसमें ऑप्शन अवेलेबल है, मैं बता दूंगा। ग्रुप क्रिएट करना हो तो मैं ऐसे नॉलेज के लिए दिखा दे रहा हूँ कि आप यूज़र को ग्रुप वाइज आईटी, एचआर और इससे रिलेटेड ग्रुप में ऐड करके इजी हो जाता है समझने के लिए। तो बस मैं ऐसे समझाने के लिए आपको ये ग्रुप दिखा दे रहा हूँ, मैं ऐड नहीं कर रहा, आप बाद में ऐड करना चाहे तो कर सकते हैं, मगर ये ग्रुप दिखा दे रहा हूँ जो, जो कि आपको इससे थोड़ा ओवरव्यू दे रहा हूँ जिससे ईजी हो जाए। तो यहाँ पे कंडीशन थोड़ी देनी पड़ती है, थोड़ा सा डिफिकल्ट सा थोड़ा सा है यहाँ पे कि is is करके ऐसा कुछ देना पड़ता है नेम वेम, तो वो आप ग्रुप को दे सकते हैं कि मतलब ये क्या है, किससे रिलेटेड है, तो आपको ये यहाँ पे मैनेज करके बताना पड़ेगा एंटर द वैल्यू. तो मैं वन बाय वन कर रहा हूँ कि ये इतना डालने पे ही काम चल जाएगा कि नहीं, मगर नहीं, उसे आपके सारे पैरामीटर्स कंप्लीट चाहिए। तो मैं लिख देता हूँ उससे रिलेटेड कि उसका फ़िल्टर क्या रहेगा। ये एक्चुअली फ़िल्टर वाइज होता है, इजीली हम उसे सर्च कर सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये फैसिलिटीज़ भी बहुत सारी हैं इसमें जो कि आपको इजी टू मैनेज हो जाए। तो मैं और भी ग्रुप क्रिएट कर देता हूँ, एचआर से रिलेटेड ग्रुप, फिर फाइनेंस से रिलेटेड। तो ये ऐसे मैं जल्दी जल्दी क्रिएट करके दिखा देता हूँ, मगर वीडियो स्किप मत कर दिए क्योंकि मैं एंड तक आपको ITHelpdesk और इससे रिलेटेड जो प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, असेट्स, आईटी रिकॉर्ड कैसे रखते हैं, फायरवॉल, राउटर, लैपटॉप, ऐसे बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसमें, वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो वीडियो मत स्किप करिएगा और नेक्स्ट वीडियोस के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो जैसे कि ये आ गए दो ग्रुप क्रिएट हो चुके हैं, तो मैं एक और ग्रुप फाइनेंस का कर देता हूँ। जैसे कि फाइनेंस की टीम है उसका एक अलग ग्रुप हो, एचआर का, आईटी का, इंजीनियर का, सॉफ्टवेयर का, सेल्स टीम, बहुत सारे मार्केटिंग के, तो आप ऐसे क्रिएट कर सकते हैं वन बाय वन और उन्हें उस ग्रुप पे ऐड कर सकते हैं यूज़र को, जो कि ईजिली आपको किसी को मतलब कि पूरा पूरा रिपोर्ट देनी हो, स्टेटस देना हो कि कौन से इस सेल्स के बंदे कौन से हैं, तो मुझे उसे मेल करना है या कुछ भी करना है, तो उससे रिलेटेड यहाँ पे पूरा दिखा देगा। आपको मेल कैसे क्रिएट, इसमें एक डायरेक्ट मेल सेंड हो जाए उसे, तो मेल सेंड का भी इसमें है, तो वो आपको S M T P outgoing incoming configure के लिए और क्या कमांड देनी है वो भी आप इसे कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा अभी इसमें, तो वेट कीजिएगा। तो रोल्स, देखो रोल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो रोल्स में क्या होता है कि उसके सारी चीज़ें डिफाइन रहती हैं ऑलरेडी कि उसे वो क्या देख सकता है, व्यू कर सकता है, टेबल, बहुत सारी चीज़ें क्रिएट कर सकता है। जैसे कि मैनेजर को हम कुछ आ, दे देते हैं एचआर पोर्टल से रिलेटेड कि वो अपने यूज़र का ये ये चीज़ें कॉन्फ़िगर कर सके, देख सके और उनके मतलब रिपोर्टिंग को वो मैनेज कर सके। तो आपने बहुत सारे ऐसे देखे होंगे एचआर पोर्टल जहाँ पे आपको सिर्फ एचआर पोर्टल ही मिलता है और आप वो उसे सारे वो मतलब आप एक तरह से परचेज़ करते हैं, उन्हें पे करते हैं मेंटेनेंस के लिए, वो सारी फैसिलिटी आपको यहाँ मिल जाएगी। तो ये हो गया। तो आईटी रोल मैंने जैसे लिख दिया और नीचे क्या हुआ कि आईटी रोल है, मतलब कि वो प्रॉब्लम्स देख सकता है। फुल पे अगर क्लिक करूँगा तो सारी परमिशन मिलेगी कंप्लीट एक्सेस में। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं कि इस पर टिक लगाएंगे तो फिर लग जाएगा पूरे पे। अगर मैं सिर्फ किसी एक को हटाऊँ, जैसे एडिट की परमिशन नहीं है उसे, तो ऐसे हटा सकते हैं। ऐड की परमिशन नहीं है तो वो इस तरह से हम हटा सकते हैं वन बाय वन। अगर फुल पे क्लिक कर दूंगा तो अब कंप्लीट एक्सेस मिल जाएगा उसे। तो ये है उसके परमिशन देने के तरीके। नीचे एडवांस परमिशन भी है, नीचे आप वन बाय वन एक एक चीज़ भी पार्टिकुलर चेंज कर सकते हैं रिक्वेस्ट से रिलेटेड, जैसे नीचे दिखा रहा है। तो ये रहा कंप्लीट ट्यूटोरियल इससे रोल से रिलेटेड। रोल बहुत मैटर करता है, तो आपको ये चीज़ तो समझना ज़्यादा ज़रूरी था इसके लिए, चाहे ये ITHelpdesk से रिलेटेड हो, चाहे एचआर पोर्टल से, चाहे प्रोजेक्ट से, तो ये सब में यूज़र तो मैटर करता है, तो इसलिए ये ये सक्सेस हो गया। तो अब हम क्या करते हैं, यूज़र से रिलेटेड एम्प्लॉय कोड जो मैंने बनाया था पूरा एक ही रोल, ये आपको दिख रहा है ना, user addition roles field, sorry field जो है, यहाँ से आप इसके फील्ड क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे एम्प्लॉय आईडी, डिपार्टमेंट नेम, ये ऐसे हैं। तो आपको अपनी मर्जी का भी कोई यहाँ पे एक मतलब कि फील्ड चाहिए, एडिशनल फील्ड आप क्रिएट करना चाहते हैं तो वो आप क्रिएट कर सकते हैं, जो कि आपको लग रहा है कि नहीं यहाँ पे ये भी होना चाहिए हमारी कंपनी के हिसाब से कि हम ये भी फिल करें और वो दिखे उसके मतलब यूज़र इंफॉर्मेशन में या उसके पोर्टल पे या प्रोजेक्ट पे जो भी है, तो वो सारा आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं यूज़र एडिशन से, नल फील्ड से। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन मैं जैसे कि प्राइमरी फिर से एक बार दिखा देता हूँ आपको, ये क्रिएट करना है, उसकी कॉस्ट मतलब क्या मैटर करता है वो सारी चीज़ें भी आप डाल सकते हो। तो मैं एक और यूज़र बना रहा हूँ और इसका पासवर्ड, पासवर्ड की इसकी भी लेंथ और स्पेशल कैरेक्टर, ये सारी चीज़ें उसकी पॉलिसी है, तो वो भी ये देता है। तो मैं सेव एंड न्यू करता हूँ, हो गया, डोंट सेव कर दिया मैंने।
फिर ये यहाँ तक हो चुका है। अब इतना बनने के बाद जब ये यहाँ पे देखिए यूज़र इधर दिखा देगा, यूज़र्स पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको जो जो यूज़र आपने बनाया वो दिखा देगा। यूज़र नेम के हिसाब से दिखा रहा है तो यूज़र नेम भी है और जो आपने नेम दिया वो भी है। यूज़र ग्रुप में जाएंगे तो आपने जो ग्रुप क्रिएट किए हैं वो आप ग्रुप चेक कर सकते हैं यहाँ पे पूरे प्रॉपर। और अब मैं नेक्स्ट इसके बाद बताऊंगा और भी चीज़ें, मगर इसमें देखो एक्टिव डायरेक्टरी का भी ऑप्शन है। अगर आपने कोई आपका एक्टिव डायरेक्टरी है, आपको चाहे विंडोज़ सर्वर पे हो चाहे सांबा फोर पे हो, अगर विंडोज़ पे इजी है, विंडोज़ पे मैं बनाने वाला हूँ विंडो एक्टिव डायरेक्टरी पे कि कैसे एक सर्वर बनाया जाता है, और सांबा फोर पे एक्टिव डायरेक्टरी कैसे बनाई जाती है लाइनक्स और फ्री पे, वो मैंने बना रखी वीडियो, वो आप देख लेना, आ, मेरे चैनल में है ऑलरेडी, तो वो फ्री होता है आपकी कंपनी में अगर रिक्वायर है तो। ये देखिए जैसे कुछ ऑप्शंस मैंने आपको पहले भी बताया था, ये ऑप्शंस इसमें रहते हैं। इंस्टेंस पे जब क्लिक करते हैं तो दोबारा से मैंने क्लिक किया, ये ITHelpdesk है तो यहाँ पे आपको सारे के सारे इंफॉर्मेशन दे देगा कि क्या है कितने हैं ITHelpdesk. तो मैं फिर से जा रहा हूँ, न्यू इंस्टेंस क्रिएट कर रहा हूँ। न्यू इंस्टेंस क्रिएट करने के बाद जैसे कि ये मैंने पहले ही आपको बताया था कि इसके हिसाब से ये इसका कलर चेंज करता है, इमेजेस जो लोगो है लुक वो यहाँ पे चेंज कर देता है। तो मैंने एचआर का फिर से रखा और अब मैंने एच टी लिख दिया। चलो एचआर की जगह मैं एच टी लिख लेता हूँ, थोड़ा डिफरेंट। पहले मैंने आपको एचआर लिखा था, मान लो मैं कुछ और नाम देना चाहता हूँ तो मैंने ऐसे लिख दिया, मान, मगर ये एचआर डिपार्टमेंट है तो ये बना दिया एक नया। अब यहाँ पे ये क्रिएट हो रहा है, तो उसके लिए आपको यूज़र जो भी आपको देना है, ऑनर कौन है इसी का, तो ये अगर आप उसी ऑनर से लॉगिन करेंगे तो आपको वही दिखेगा, वही मतलब इसका ऑनर है वही इस पे जाके इससे एचआर पोर्टल से रिलेटेड वो एक्सेस कर पाएगा, है ना। तो मैंने एचआर से रिलेटेड अगर बनाया तो वो यहाँ पे देख सकता है। तो यहाँ पे नीचे आ गया, देखिए एक और क्रिएट करने के लिए, एक तो क्रिएट हो ही चुका है। अब मैं फाइनेंस और अकाउंट या जो भी आपको नाम सही लगता है वो आप दे सकते हैं। मैं एग्जांपल के लिए आपको दिखा दे रहा हूँ। तो मैंने फाइनेंस लिख दिया और यहाँ पे उसे फैसिलिटीज़ वाले को अगर सेलेक्ट करता तो फैसिलिटीज़ का आइकन दे देगा। तो दिखाने के लिए आपको कर देता हूँ कि चलो इसको मैंने ये आइकन दे दिया। वैसे हेल्प डेस्क मैं दे रहा हूँ क्योंकि आपको अपने अपनी तरीके का एक हेल्प डेस्क क्रिएट करना है तो वो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। उसका ऑनर भी अगर क्या रखना है, मैं चलो एडमिनिस्ट्रेटर उसका ऑनर दे देता हूँ तो एडमिनिस्ट्रेटर ले लेगा। और भी यूज़र है यहाँ पे रवि सागर, तो मैंने ये ले लिया, मगर वही यूज़र उसे एक्सेस करके उसके पो-, मतलब पोर्टल और जो इश्यूज है वो चेक कर पाएगा। तो मैंने ये सेव कर दिया।
थोड़ा सा टाइम लेता है यहाँ पे, मैंने स्किप किया तो जल्दी आपको दिख गया। तो इस तरह का ये सामने आ जाता है डिटेल के साथ। और नया क्रिएट करना है तो आप और भी क्रिएट कर सकते हैं अपनी डिपार्टमेंट और कंपनी के हिसाब से, उतने इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं, जैसे फाइनेंस, अकाउंट, असेट्स, आईटी से रिलेटेड, एचआर से रिलेटेड, मतलब वो आप उतने इंस्टेंस क्रिएट करके और उतने में पोर्टल एक्सेस का वो दे सकते हैं। वो क्या होता है ना कि आ, कुछ टास्क मैनेजर में बहुत खिचड़ी सी पक जाती है, तो कन्फ्यूज़न सा होता है कि देखना मैनेज करना बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो इसके थ्रू ईजी हो जाता है और ग्रुप जो मैंने आपको बता ही दिया उसके थ्रू यूज़र मैनेज करना ईजी हो जाता है। तो डिपार्टमेंट वाइज भी आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं कि आपका कौन सा डिपार्टमेंट है, उस डिपार्टमेंट में वो यूज़र ग्रुप ऐड करके आप प्रॉपर उसको मैनेज कर सकते हैं। तो ये बहुत इजी चीज़ें इसमें हैं, तो मैं सारी चीज़ें आपको दिखाता जा रहा हूँ। तो ये बड़ा काम का है। तो यहाँ तक मैंने दिखाया। एक्टिव डायरेक्टरी का मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, यहाँ पे आप उसकी इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे अगर ऐड करेंगे, इंपोर्ट भी कर सकते हैं, उसका इंपोर्ट का ऑप्शन है। तो ये फैसिलिटी बहुत अच्छी होती है कि इंपोर्ट कर सकते हो, क्योंकि सबसे प्रॉब्लम वाली चीज़ होती है कि एक एक नाम ऐड करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, तो इंपोर्ट करने में वो आपका टाइम बच जाता है। तो ये फैसिलिटी आपको ये प्रोवाइड कराता है। This is a good thing for service desk manage engine. और यहाँ पे क्या है कि अगर आपको डोमेन LDAP से रिलेटेड है कुछ, LDAP यूज़र बनाते हैं, मतलब लाइनक्स में LDAP यूज़ होता है, तो यूज़र को मतलब डोमेन में मैनेज करने के लिए, तो वो आप यहाँ से ऐड मैनेज कर सकते हैं। ओपन LDAP ज़्यादातर यूज़ करते हैं फ्रीवेयर का, माइक्रोसॉफ्ट का है, एक्टिव डायरेक्टरी का है, तो वो आप यहाँ पे उसे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे सारी डिटेल फिल करके सेव कर देना, तो वो आपका कॉन्फ़िगर हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको दिखाई, करेंसी, बहुत सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। मैं एक एक चीज़ दिखाता जा रहा हूँ, इतना डिफ़िकल्ट नहीं है, ये चीज़ें ईजी हैं, तो मैं ये आपको बता नहीं रहा हूँ। अगर फिर भी आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके बारे में भी डिटेल में इसका नेक्स्ट पार्ट में आपको बता दूंगा। तो ये देखिए बहुत सारे ऑप्शंस हैं यहाँ पे। ये यहाँ पे मैं आपको नए ब्राउज़र में ओपन करके दिखा देता हूँ, क्योंकि एक तो हमारा सर्वर है, दूसरा अब हमारा एक यूज़र लॉगिन करेगा तो कैसा, मतलब लॉगिन करेगा तो कैसा व्यू आता है, ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो ये तो टास्क वास्क सारे दिखाई रहा है। क्रोम ओपन होने वाला है, हो गया। तो मैं क्रोम पे सेम पोर्ट नंबर आपको डाल के उसे एक्सेस करना है। अब उसका जो यूज़र हमने क्रिएट किया था डुवी नाम से, रवि नाम से, तो वो सारे यूज़र अपने अपने यूज़र से लॉगिन कैसे करके देखेंगे। तो जैसे मैंने डुवी यूज़र बनाया, एक एम्प्लॉय होगा जिसका नाम डुवी है, तो वो लॉगिन करके देखता है तो कैसे लगेगा। अगर सपोज़ आपने ये ऐसे किया, और वो पासवर्ड नहीं ले रहा है तो मे बी यूज़र गलत हो, तो आप यूज़र चेक कर सकते हैं। और मे बी आपका क्या कहते हैं पासवर्ड गलत हो तो पासवर्ड आप चेंज कर सकते हैं। तो आपको सेम यहीं जाना है, जैसे मैं गया यूज़र में गया, यूज़र में जाऊंगा तो यहाँ पे सारे यूज़र दिखा देगा। और मैं यूज़र नेम देखता हूँ तो भाई यूज़र नेम तो मैं कहाँ गया, कहाँ गया, थोड़ा नीचे करता हूँ। अरे यूज़र नेम तो मैं डुबी लिख रहा था, यहाँ तो मिस्टर डुबी लिखा हुआ है, तो मैंने ये जानबूझकर आपको दिखाने के लिए किया, तो मिस्टर डुबी लिखा। अब मैं उसका पासवर्ड डाल देता हूँ, पासवर्ड भी वहीं पे आपको एडिट करके ऑप्शन मिल जाता है, तो आप पासवर्ड भी उसका चेंज कर सकते हैं। तो ये देखिए लॉगिन होने के बाद कुछ ऐसा दिखता है, ITHelpdesk और एचआर डिपार्टमेंट दो बने रहते हैं। मैंने एच टी लिख दिया था, याद होगा आपको, तो उसमें जाके वो अपना क्रिएट कर सकता है। डुबी ऑनर को ही मैंने सिर्फ एच टी का जो नया डिपार्टमेंट बनाया था तो उसी को परमिशन दी थी, तो वही उस पोर्टल में लॉगिन कर सकता है, एचआर पोर्टल में। तो ये देखिए सबसे अच्छा हेल्पफुल चीज़ है। और अगर अकाउंट से रिलेटेड अगर मैं बनाता हूँ तो अकाउंट में ऐड करूँगा तो वो अकाउंट में ही जा पाएगा। ऐसे ही आप मल्टीपल मतलब डिपार्टमेंट के हिसाब से वो बना सकते हैं और वो उससे रिलेटेड उसे मैनेज कर सकता है। मतलब एचआर से रिलेटेड आ गया आपका, क्या है एचआर पोर्टल है, जैसे कि अटेंडेंस से रिलेटेड मैंने ये बना दो, उसमें सारी चीज़ें उसे असाइन कर दो परमिशन। अब जैसे ये हुआ रिक्वेस्ट, मैं ऐसे नॉलेज के लिए आपको दिखा रहा हूँ कि यूज़र ले लिया, रिक्वेस्टर नेम जो आता है वो मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ। जैसे कि रिक्वेस्टर को चाहिए कि सैलरी स्लिप चाहता है, वो वो डिस्क्रिप्शन में लिख के चलो दिखा देता हूँ कि आपको क्या उससे रिलेटेड आप क्या चाहते हो। तो I want six month salary slip, तो वो आप उसमें डाल देंगे। और आ, और भी इसमें ऐड रिक्वेस्ट में ऑप्शन होते हैं, तो किसके लिए आप डाल रहे हो वो सारी चीज़ें इसमें आप ऐड कर सकते हो। कैटेगरी भी है, अर्जेंसी है, पर ये सारी चीज़ें ईमेल नोट के थ्रू उससे नोटिफिकेशन जाना, वो ऑप्शन यहाँ पे रहता है, तो वो सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ये देखो ऑलरेडी यूज़र अगर क्रिएट होगा तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। अब उसी यूज़र से किया है तो ऑलरेडी आएगा ही। तो ये मैं दोबारा से लिख देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ। तो अब इस ऑनर में इसमें जो जो ऐड होंगे वही जिसको परमिशन होगी तो वही इसे देख पाएगा। तो वैसे हम डायरेक्टली देखेंगे तो नहीं दिखेगा, यहाँ तो चलो इस यूज़र पे दिख रहा है। तो ये एक टिकट इस नंबर से क्रिएट हो गया। आप टिकट वाइज नंबर से आप उसे फाइंड आउट भी कर सकते हैं कि कौन सी टिकट है। आप देखो यहाँ पे सॉल्यूशन है, टास्क है, चेकलिस्ट है, वर्क लॉग जो बनता रहता है, टाइम शीट जो होती है, टाइम एनालाइज, ये हिस्ट्री, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो इससे क्या होता है कि इजीली आप इसे देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं, तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होती। अब ITHelpdesk पे अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ से अब आईटी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है, माउस इशू करना है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है, कुछ लैपटॉप नहीं चल रहा, तो बहुत सारी चीज़ें आप यहाँ पे मतलब आप डाल सकते हैं। तो नो मैच असेट्स, तो देखो आप असेट्स तो तब डाल सकते हैं जैसे आपका कोई असेट्स क्रिएट है, ये आपसे आपके लैपटॉप से रिलेटेड है, आपका कोई लैपटॉप था उसकी कॉन्फ़िगरेशन आपके में ऑलरेडी ऐड है आपकी यूज़र वाइज, तो वो ऑलरेडी आ जाएगा, आप ऐड कर सकते हैं यूज़र वाइज एक एक असेट्स भी। तो यहाँ पे मैं अभी डायरेक्ट ही दिखा देता हूँ, फिर असेट्स का इसके बाद बताता हूँ, अभी प्रोजेक्ट कैसे क्रिएट करते हैं वो भी, तो सारी चीज़ें मैं वन बाई वन बता देता हूँ। असेट्स नहीं आ रहा तो वो असेट्स भी आप फिर बाद में यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। अभी कैटेगरी थी, आप इसको दे सकते हैं कि मतलब किससे रिलेटेड है, क्या है, डेस्कटॉप है, क्या है, और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड है, तो कुछ ऑप्शंस आपको ये ऑलरेडी कैटेगरी वाइज दे देता है, तो वो आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी। कैटेगरी के हिसाब से फाइंड आउट करना भी इजी हो जाएगा, जो कंपनी में मैनेज करते हैं कि किस मतलब हाई प्रायोरिटी वाले कैटेगरी कौन से हैं और इस पर किसी मतलब आईटी के एम्प्लॉय ने ज़्यादा काम किया है और कौन इसे मैनेज करता है, तो इजी हो जाता है लास्ट में जब अप्रेजल होता है तो उससे रिलेटेड कि फाइंड आउट करना कौन ज़्यादा हैवी वाला काम करता है, हाई प्रायोरिटी वाला करता है, इंपॉर्टेंट काम करता है। तो ये मैंने असाइन नहीं किया, तो ये असाइन करना है तो आप वो भी असाइन कर सकते हैं एडिट पे क्लिक करके, ठीक है। हाई है तो हाई, तो ये स्पेसिफाइड नहीं है तो बाकी यहाँ पे क्या है, रीज़न फॉर अपडेटिंग रिक्वेस्ट, अगर मैंने कुछ चेंजेस किया है तो अब अब वो पूछ रहा है कि क्यों किया तुमने, ऐसा क्या रीज़न है, तो ये मैंडेटरी है कि आपको ये एडिट करना ही करना है, क्योंकि ऐसे नहीं कि बार बार आप जब मन किया आप टिकट को कर रहे हो। तो ये भी एक अच्छा चीज़ है कि फालतू में कोई मिस्टेक ना करे बार बार अपडेट के लिए। तो ये हो गया। तो जैसे कि मैंने ये कर दिया, मैं जाता हूँ डायरेक्ट सर्वर मैनेज पे, वहाँ पे अगर टिकट देखना हो, जिस यूज़र को हम बना देंगे आईटी से रिलेटेड तो उसे वो यूज़र पकड़ा सकता है, उसे वहाँ पे भी दिख सकता है। तो मैं डायरेक्ट यहीं दिखा दे रहा हूँ आपको। ये लैपटॉप से रिलेटेड एक टास्क आ गया, आ, मतलब एक टिकट आ गई। अब आपको ये टिकट रिजॉल्व करनी है, फिर क्लोज़ करनी है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो मैं एक एक करके बता दे रहा हूँ आपको। हम्म, जैसे कि इसकी इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह से ही आपको दिखेगा। अब कुछ चीज़ें नहीं फिल की हैं तो वो नहीं दिख रही हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो बहुत सारे ऑप्शंस हैं, रिजोल्यूशन क्या है, रिसोल्यूशन और सॉल्यूशन क्या है, तो ये मतलब रिसोल्यूशन और क्या कहते हैं, चेकलिस्ट, वर्कलोड, हिस्ट्री, ये सारी चीज़ें दिखाएगा कि देखो उसने डाला था, फिर क्रिएट कब किया, फिर अपडेट भी किया उसने, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ दिखाएगा कि उसने क्या क्या चेंजेस किए। अगर आपको लगता है कि आप सिर्फ मतलब रिप्लाई करके मतलब यहीं पे ही आप उसे समझा सकते हैं, यहीं पे समझा के अपडेट कर दीजिए। अगर वो समझ जाता है तो फिर वहाँ से रिप्लाई कर देगा कि हाँ डन, आप इसे क्लोज़ कर दीजिए।
तो उसे क्लोज़ की भी आपको परमिशन देनी होती है। जैसे मैंने यूज़र में दिखाया था ना, उसे परमिशन थी ऐड, एडिट, क्रिएट, तो बहुत सारे परमिशंस होते हैं। वो परमिशन भी आप उसे देंगे तो वो खुद से भी क्लोज़ कर सकता है टिकट, अदरवाइज़ वो टिकट भी क्लोज़ नहीं कर पाएगा। तो बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं। तो जैसे कि ये दिखा, अब अब वहाँ पे जाके देखा तो उसको लैपटॉप में जो चेंजेस करके मैंने जो अपडेट दिया था वो उसे यहाँ मिल जाएगा सारी चीज़ें। जैसे कि my laptop is not working, तो मैंने ये डाला और उससे रिलेटेड मैंने अपडेट किया था, तो इसका सॉल्यूशन जो था वो मैंने लिखा kindly press the power button. तो कुछ सॉल्यूशन ऐसे ही सॉल्व हो जाते, तो मैंने ऐसे ही टेम्परेरी दिखा दिया आपको। अ, तो एक्शन क्या है, अब यहाँ पे ऐड नोट ऐड कर सकते हैं, कैंसिल भी कर सकता है रिक्वेस्ट, अटैचमेंट भी डाल सकता है। तो ये सारे ऑप्शन इसमें दिख रहे हैं। तो ये रिक्वेस्ट आईडी यहाँ पे जैसे कि ये सारे ऑप्शन थे, हाई प्रायोरिटी ये सब, तो ये आप ऐसे देख सकते हैं। कुछ इंसिडेंट टेम्पलेट भी यहाँ पे अवेलेबल होते हैं ऑलरेडी सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, हर एक एक चीज़ से रिलेटेड, तो वो आप देख सकते हैं। तो कुछ सॉल्यूशन ऐसे ही मिल जाते हैं इस पर, और कुछ अब फर्स्ट टाइम क्रिएट है तो आपको नहीं दिख रहे होंगे, वरना वो इजी होता है, ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्यूशन वाली चीज़ें वो प्रोवाइड कराता है इसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा ये प्रॉब्लम आती है तो इसका सॉल्यूशन ये रहता है। तो कुछ लोग इसे देख के भी वहाँ से भी सॉर्ट आउट कर सकते हैं। तो ये हेल्पफुल होता है काफ़ी चीज़ों में कि मान लो कोई रिप्लाई नहीं कर रहा, वो फंसा हुआ है और उसे वो सॉर्ट आउट करना है जल्दी से जल्दी और बचना है, तो इससे रिलेटेड वो सर्च करके वो उसे सॉल्व भी कर सकता है। तो ये भी एक इसका प्लस पॉइंट है। तो इतने सारे ऑप्शंस इसमें अवेलेबल हैं। तो जैसे कि ये मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ कि इस तरह से आप इसे मैनेज कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। तो ये भी कुछ फैसिलिटीज़ इसके अंदर है, तो मैं इसलिए आपको ये डीपली बता रहा हूँ। तो अब चलते हैं इसके सर्वर साइड पे। यहाँ पे तो देखो चेंजेस के लिए दे नहीं रहा ये, टेक्नीशियन नॉट असाइन ये सब था नहीं। सर्वर पे गए तो देखो क्लोज, रिजॉल्व, ओपन है टिकट, सारे ऑप्शन है। या साइड में ये पेंसिल पेन पे क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं। तो प्रायोरिटी ये सब चेंज कर सकते हैं। रिजॉल्व हो गया तो मैं रिजॉल्व पे कर देता हूँ, तो ये रिजॉल्व हो गया। उसके बाद इसे सेव पे क्लिक करना होता है। तो ये जैसे कि यहाँ तक हो गया कंप्लीट, इसको टिक ज़रूर करना है आपको, वरना ये सेव नहीं होगा। देखो ये रिजॉल्व का हो गया तो ये सेव हो गया, मतलब रिजॉल्व उस पर क्लिक करके। अब रिक्वेस्ट में जाएंगे तो देखो यहाँ पे माय ओपन रिक्वेस्ट तो है नहीं एक भी, क्योंकि क्लोज हो चुकी है। अगर चेक करना है पेंडिंग रिक्वेस्ट, कंप्लीट रिक्वेस्ट, तो यहाँ पे क्लिक करके भी आप चेक कर सकते हैं। तो ये इस तरह से आप और भी इजीली फ़िल्टर कर सकते हैं।
तो यहाँ पे गए तो उसे देखो रिजॉल्व का मैसेज भी आ गया उसे, ठीक है। तो वो इस तरह से टिकट को क्लोज, रिजॉल्व, बहुत सारे ऑप्शन है वो कर सकते हैं। तो यहाँ पे प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम पे जाएंगे तो देखो यहाँ पे आप न्यू प्रॉब्लम यहाँ पे ऐड कर सकते हो, उसका सॉल्यूशन वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, अटैचमेंट डाल के आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए असेट्स क्रिएट करना, अब ये चेंजेस से रिलेटेड पता है क्या है, ये एचआर पोर्टल से रिलेटेड है, तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट भी होता है। अगर आपको इसको और डीपली जानना है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, तो मैं इसका नेक्स्ट पार्ट में इसके रिलेटेड बना दूंगा। टेम्पलेट ये देखिए, और ये प्लस पे क्लिक करेंगे तो देखो रिक्वेस्ट नेम, उससे एचआर पोर्टल से रिलेटेड वो क्रिएट होती है। तो चेंज रिक्वेस्टर, ये सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे मिल जाती हैं, तो वो आप वहाँ से क्रिएट करिएगा। और प्रोजेक्ट, प्रोजेक्ट देखो इंपॉर्टेंट चीज़ है, कंपनी का टास्क मैनेज करना, फिर उसको मेंटेन करना कि किसका क्या टास्क था और कब कंप्लीट किया, उसकी टाइमलाइन क्या थी, टाइम शीट कैसे फिल करेगा वो, कि मतलब क्या टास्क दिया था और कितने टाइम में कंप्लीट किया। तो ये सारा कुछ मैनेज करना बड़ा डिफिकल्ट होता है। जीरा ओपन प्रोजेक्ट आते हैं इन सब चीज़ों के लिए भी, तो वो चीज़ें फैसिलिटी देते हैं। ओपन प्रोजेक्ट फ्री होता है, जीरा पेड होता है, तो कुछ ऑप्शंस रहते हैं। तो ये भी आपको वो चीज़ प्रोवाइड करा रहा है, थोड़ा बेटर प्रोवाइड करा रहा है। तो ये आप ऐसे फिल कर सकते हैं, आप अपना रिक्वेस्टेड बाई मतलब कौन रिक्वेस्ट कर रहा है और ओपन है कि होल्ड पे है क्या है, तो वो यहाँ पे डाल सकते हैं। और ऑनर कौन है वो आप अपने हिसाब से, मतलब जो ऑनर यूज़र आपने क्रिएट किया वो उसमें ऐड कर सकते हैं। और लो है हाई है प्रायोरिटी पे, तो ये हम यहाँ पे डाल सकते हैं कि, और इसको एक टाइम शीट, एक टाइमलाइन दी है कि इस टाइमलाइन तक वो कंप्लीट हो जाएगा, कर देना चाहिए। तो ये एक टाइमलाइन फिक्स कर दी जाती है। और डिपार्टमेंट किस डिपार्टमेंट से है, तो ये उसमें पूरा का पूरा एक एक चीज़ कंफर्म उसको ऐड कर देते हैं, वो टास्क उसको चला जाता है और फिर जब वो उसे ओपन करेगा तो वो उस टास्क को कंप्लीट कर पाएगा। तो मैंने सॉरी कुछ मिस कर दिया, तो सेव एंड उस पर क्लिक किया तो ये आ गया। अब यहाँ पे प्रोजेक्ट में जाके जैसे कि ये दिख रहा है, उसका मतलब टाइमलाइन सब चीज़ उसमें ऐड कर रखी है, शेड्यूल भी दे रखा है। सेव एंड ऐड न्यू किया तो ये हो गया। फिर से मैं अगर प्रोजेक्ट पे क्लिक करूँगा तो वो दिखाएगा मेरा नया प्रोजेक्ट क्रिएट हुआ है। ये देखिए प्रोडक्शन से रिलेटेड, प्रोडक्शन नाम दिया था वो था, schedule and project on task कितना पंद्रह कंप्लीट हुआ है परसेंट वाइज, वो सारा कुछ है। तो अब मैं ये देखता हूँ इसकी सारी चीज़ें। अब इसके लिए एक और चीज़ है कि हमें ना इसका टाइम शीट, टास्क क्या है, ये सब हमें असाइन करने पड़ेंगे, वरना उसको मिलेगा कैसे। अब टास्क क्या है, किससे रिलेटेड है, तो ये सब चीज़ें आप, आपको ऐड करनी पड़ेंगी। कुछ तो इसमें बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं, तो नहीं तो ऐड क्लिक कर पे भी करके हम नया टास्क बना सकते हैं। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और ऐड पे क्लिक कर देते हैं। ठीक है, ये ऐड पे क्लिक किया, क्लोज़ कर दिया, हो जा भाई क्लोज हो गया। टाइम शीट है, ये टाइम शीट भरनी पड़ती है, इसके बाद अभी एमपीटी है। तो मेंबर पे गए, इसमें जब तक हम मेंबर ऐड नहीं करेंगे तो उसको टास्क जाएगा कैसे, किसको हम किसी को टास्क असाइन कर रहे हैं, जैसे डुवी को, रवि को, तो ये दो लोगों को ये टास्क दिखा देगा। वो इस टास्क को कितना कंप्लीट किया कितना नहीं, वो अपना फिल करेंगे कि हंड्रेड परसेंट हुआ है, फिफ्टी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, तो उतना वो डालते रहेंगे और उतने घंटे भी भरते रहेंगे कि आज इतने आवर्स काम किया, तो वो उनका पूरा होता रहेगा। तो ये प्रोजेक्ट एडमिन है क्या है, तो टीम लीडर है, तो ये सब करके ऐड पे क्लिक करेंगे तो वो ऐड हो जाएगा। देखो ये दो मेंबर ऐड हो गए। अब ये टास्क मतलब इन दो मेंबरों के पास चला गया होगा। अब वो लॉगिन करके देखेंगे, उनको प्रोजेक्ट का ऑप्शन भी आएगा। तो अभी देखते हैं, यहाँ पे तो आईटी से रिलेटेड ही है, तो उस प्रोजेक्ट भी जाना चाहिए। यहाँ रिकॉर्ड्स, रिक्वेस्ट और सोल्यूशन ही दिख रहा है। तो यहाँ पे कैसे प्रोजेक्ट आएगा, हमने तो अभी प्रोजेक्ट ऐड किया है, ऑल प्रोजेक्ट भी नहीं दिखा रहा। अब आया, देखो थोड़ा रिफ्रेश किया तो उसके बाद दिखाया, क्योंकि नया प्रोजेक्ट का भी हमने उसे ऑप्शन प्रोवाइड किया है, तो उसके अंदर ITHelpdesk के अंदर उसे प्रोजेक्ट भी दिख गया। टास्क, ये सारी चीज़ें, ये देखो टाइमलाइन सारी चीज़ें दिखा रहा है, किस किस को असाइन है, यूज़र असाइन, तो ये सारी चीज़ें। और ये भी किसी को असाइन कर सकता है, तो उसके लिए भी आपको वो रोल्स में जाके उसको परमिशन सारे मतलब देने पड़ेंगे, हर एक एक चीज़ की वो ऐड कर सके, एडिट कर सके। और ये एचआर के भी काम का है, एचआर भी यहाँ से सीख सकते हैं कि कैसे उसे ऐड करना है, कैसे क्रिएट करना है। तो ये सारी चीज़ें मिल गई। टास्क था, सेटिंग बाप, ये सारी चीज़ें इसमें भी जाके हम इसे भी ऐड कर सकते हैं कि प्रायोरिटी दे सकते हैं, जैसा कि समय सेम ही होता है। और उसका टाइमलाइन सारी चीज़ें हम किसको दे रहे हैं, और ये इस पर सेलेक्ट करना है ओके पे, तो ये सारा दिख गया। यहाँ पे टाइमलाइन, ये टाइमलाइन है, शेड्यूल है, मैं यहीं से दिखा दे रहा हूँ, मगर ये सारी चीज़ें हैं वो यूज़र फिल कर सकता है। और उसको टाइमलाइन हमने दे दिया है, तो वो ये टाइमलाइन दिया। अब वो कब कंप्लीट करता है तो वो उसके हाथ में है, वो जितना कंप्लीट करेगा उतना फिल करता जाएगा।
चैट का भी देखो इसमें ऑप्शन होता है, तो एक और फैसिलिटी है इसमें कि आप चैट कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा है इसका ऑप्शन है कि आप नहीं देना चाहते कोई और प्लेटफॉर्म, आप यहीं पे अपने चीज़ें रखना चाहते हैं तो वो आप इसको यहाँ पे दे सकते हैं। अ, ये देखिए टाइम सेट वगैरह, इसके लिए मैं बाद में आपको डीपली बताऊंगा जो। तो ये देखिए यूज़र को सारी चीज़ें दिख रही है, उसे एडिट का देखो पे-, पेंसिल का आइकन भी आ रहा है, वहाँ से वो अपना काम कितना कंप्लीट किया, twenty percent, thirty percent, hundred percent, तो वो यहाँ पे भर सकता है जैसे उसने अपना जहाँ तक काम कंप्लीट कर लिया है। तो ये किया तो उसने हंड्रेड परसेंट कर दिया मान लो, एक्चुअल स्टार्ट, ये सारी चीज़ें, तो आप उसको, और ओपन था उसने काम कंप्लीट हंड्रेड परसेंट कर दिया तो वो उसको क्लोज़ करना चाहता है कि चलो मैंने आप टास्क कंप्लीट कर दिया है तो मैं क्लोज़ कर रहा हूँ, तो ये क्लोज़ होगा टिकट जो भी उसका टास्क था। तो इससे उसका टाइमलाइन भी कंफर्म हो गया, उसने कब कितने टाइम में उसको अपडेट कर दिया, ये सारी चीज़ें उसके टास्क देखो हंड्रेड परसेंट भी दिखा रहा है कि उसने अपना टास्क हंड्रेड परसेंट कंप्लीट कर दिया है। और ये जो एंड टाइम के अंदर अंदर में हुआ है कि नहीं हुआ है वो भी दिख जाएगा कि अब अपडेट किया है। टेम्पलेट्स भी हैं बहुत सारे इसमें, आप बाद में और भी टेम्पलेट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हो गई। प्लीज़ मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा मिस्टर डबी, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिएगा, जो कि मैं और भी इससे रिलेटेड वीडियोस बना सकूं। देखो कुछ सॉल्यूशन इसको यहीं पे ही दे देता है, तो वो आप देख सकते हैं। और जब नया नया है तो नहीं दिखाता, तो समरी है यहाँ पे आपको दिखाएगा कि क्या क्या टास्क किया क्या क्या नहीं। तो IT asset से रिलेटेड कि एक्सेस पॉइंट क्या क्या दिए हैं किस किस को, और प्रिंटर, लैपटॉप, वर्क स्टेशन, सारी चीज़ें। तो लैपटॉप अगर किसी के पास है तो लैपटॉप असेट्स का रिकॉर्ड सारा एक जगह मैनेज होगा। आईटी का मतलब ये भी काम अच्छा है कि बच गया कि उसका एक ही जगह पे आप आईटी असेट्स के रिकॉर्ड भी रख पा रहे हैं। तो आईटी असेट्स के रिकॉर्ड आप एक जगह रखेंगे तो मतलब कोई यूज़र का नाम दे दिया, यूज़र नेम जो ऑलरेडी क्रिएट है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया, उस यूज़र का कौन-कौन से सर्विस पैक प्रोवाइड है, उसके लैपटॉप की रैम कितनी है, मेमोरी बोलते हैं जिसे, वर्चुअल मेमोरी लाइनक्स में क्या होता है बाय डिफ़ॉल्ट जितनी क्रिएट आती है विंडोज़ में भी होती है। तो मैंने 16 बता दिया, जो भी 16 होगा जीबी में है तो मैं बस नंबर्स लिख रहा हूँ। तो ओएस कौन सा है, विंडोज़ है, लाइनक्स है, एट, विंडो 8 है, 10 है, क्या है, तो वो आप इसमें डाल सकते हैं। सर्विस टैग मतलब सीरियल नंबर उसका ऐड करना, और मॉडल नंबर अगर यहाँ मेंशन नहीं है तो आपको फर्स्ट टाइम बना रहे तो आपको मॉडल नंबर क्रिएट करना पड़ेगा। तो डेल का, लेनोवो का, एच पी, ऐसा जिसका भी है तो प्रोडक्ट नेम और लैपटॉप है कि डेस्कटॉप है तो वो यहाँ पे सेलेक्ट करना है। मैन्युफैक्चरर कौन है तो वो आप डाल सकते हैं यहाँ पे, जो भी मैं एग्जांपल के लिए दिखा दे रहा हूँ आपको। और उस लैपटॉप की मतलब कॉस्ट प्राइस क्या है, वैल्यूज़ क्या है, तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। कुछ भी, जैसे आपने नया लैपटॉप ख़रीदा तो चालीस पैंतालीस का, पचास का, साठ का, जो भी एक लाख का जो भी है तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। सेकंड हैंड है तो चौदह पंद्रह हज़ार का है तो वो आप ऐड कर सकते हो उसका प्राइस। तो ये मैंने जैसे मॉडल नंबर यहाँ पे ऐड कर दिया, ऐसी और नए नए क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद आप सेलेक्ट कर लेना, फर्स्ट टाइम क्रिएट करोगे फिर नेक्स्ट टाइम क्या होगा, आपको बस सेलेक्ट ही करना पड़ेगा। तो ये क्या है, बिजनेस इम्पैक्ट क्या पड़ता है इसका, तो मीडियम कर दिया। प्रोसेसर आई फाइव है, तो उस लैपटॉप की कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे फिल भी करनी बड़ा इजी है। सी पी यू कितने नंबर और कहते हैं स्पीड क्या है, जो भी है, मैं ऐसी टेम्परेरी दिखा देता हूँ। और नंबर ऑफ़ कोर्स मतलब कि आई फाइव है, फोर है number of cores, I three है, ड्यूल कोर है, आई सेवन है, तो वो सब डाल सकते हैं। मॉडल नेम क्या है उसका, तो वो उसका, सॉरी मैंने हार्ड डिस्क में मॉडल लैपटॉप का नेम लिख दिया। एक्चुअली आपको हार्ड डिस्क नेम का जो मॉडल नंबर है, साटा का है, किसका क्या है, वो पूरा लिख सकते हैं। मैंने शॉर्ट में लिख दिया तो समझाने के लिए। तो सीरियल नंबर उसका लिख देंगे यहाँ पे। उसकी कैपेसिटी मतलब पाँच सौ जी बी, तीन सौ साठ, तीन सौ बीस और जो भी है वन टी बी, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो उसके I P है, कुछ जगह क्या होता है कि I P और एड्रेस, मैक एड्रेस बाइंड रहता है उसका, तो डिफ़ॉल्ट गेटवे नेटवर्क वो भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जैसे मैंने कुछ भी ऐसे ही दिखाने के लिए कर दिया, मैक एड्रेस उसका कुछ हो ऐसे ही मतलब अल्फ़ाबेट न्यूमेरिक मिक्स करके होता है, तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नीचे और भी है असेट से रिलेटेड, तो वो आप अपने हिसाब से फिल कर सकते हैं कि ये मतलब असेट्स में है, यूज़ में है, स्टोर में क्या है, जो भी, तो वो ऐड कर सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ इसकी ये भी है कि आपने किस वेंडर से परचेज़ किया, ये रिकॉर्ड मेंटेन करना बड़ा डिफ़िकल्ट होता है ना, तो ये बड़ा इजी हो जाता है। चूज़ यूज़र, यूज़र चूज़ कर लिया हमने, सबसे अच्छी बात कि किस यूज़र के पास है और उसका प्रोफाइल हमने पहले ही ऐड कर रखा है, एडमिनिस्ट्रेटर है क्या है, तो वो मतलब किस डिपार्टमेंट से, वो अपने आप उसने पिक कर ली उसकी इन्फॉर्मेशन। और नया देखो वेंडर है तो आपने पहली बार वेंडर बन क्या मतलब कि इन्फॉर्मेशन क्रिएट कर रहे हैं, तो यहाँ से आपको क्रिएट करनी है। और इस तरह से आपको मतलब उसका प्राइस कैसे क्या रखना है, डिस्क्रिप्शन उस यूज़र के बारे में, इन्फॉर्मेशन, एड्रेस, वो सब आप डालना चाहते हैं तो वो यहाँ डाल दीजिए। उसका कॉन्टैक्ट पर्सन कौन है उसका नाम डाल सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर भी वहाँ पे ऐड कर सकते हैं साथ में। तो यहाँ न्यू प्लस पे न्यू पे क्लिक करके जितने भी वेंडर है उतने क्रिएट कर सक कर दीजिए और वहाँ से सेलेक्ट करके आप डाल सकते हैं। और डोमेन उनका क्या है तो वो भी डाल सकते हैं कि जैसे होता है ना उनकी अलग अलग मेल आईडी वगैरह बहुत सारी चीज़ें, जीमेल लॉगिन, यूआरएल, वेबसाइट्स, वो सब आ जाता है। तो इस तरह से आप और भी क्रिएट कर सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने आपको दिखाया फायरवॉल सर्वर, ये मैंने जो बनाया था अभी वो देखो क्रिएट हो चुका है, उसकी इन्फॉर्मेशन आईपी सारी चीज़ों के साथ, सर्विस टैग के साथ। तो इजीली आपको ये सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फायरवॉल की इन्फॉर्मेशन भी रख सकते हैं, है ना। देखो बहुत सारा है, एनटीपी क्या है, यूपीएस कितने हैं, हर एक एक चीज़ का, वीडियो कंट्रोलर, वर्चुअल होस्ट, आप वर्चुअल मशीन बनाते हैं तो उसका रिकॉर्ड भी रख सकते हैं। तो सबका अलग अलग आपको सर्वर का सब कुछ आपको ये प्रॉपर कैटेगरी के साथ प्रोवाइड कराता है। सॉफ्टवेयर आप रख सकते हैं, लाइसेंस है, नॉन लाइसेंस है, मतलब फ्री है, ओपन सोर्स है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे ऐसे क्रिएट कर सकते हैं। लाइसेंस एग्रीमेंट कोई है तो वो भी इजीली इजी हो जाता है मेंटेन करना। जैसे कि यहाँ पे स्टैंडर्ड है, क्या है, या अपग्रेड कर रहा है तो वो भी आप मेंटेन कर सकते हैं। सॉफ्टवेयर है जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट का है, एडोब रीडर है, विंडोज़ के लाइसेंस है, तो बहुत सारे लाइसेंस होते हैं, तो सबको मेंटेन करना, उनकी डेट, एक्सपायरी डेट, बहुत सारी चीज़ें होती है। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे इजीली मिल जाती है, क्योंकि मेंटेन करना बड़ा मुश्किल होता है अगर आप कहीं ऐसे ही लिख के रखते हैं तो। तो यहाँ पे आप डायरेक्टली जाके चेक कर सकते हो, बहुत ईजी हो जाता है। तो सॉफ्टवेयर का नाम दे सकते हैं कि कौन सा सॉफ्टवेयर है, जैसे एम एस ऑफिस है तो मैंने एम एस ऑफिस लिख दिया, जो भी है थ्री सिक्सटी फाइव वगैरह तो आप दे सकते हैं। और वो कैसा है, मतलब एक्सक्लूड है या मतलब पेड, ओपन सोर्स, फ्री क्या है, वो आप वहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर कैटेगरी किस कैटेगरी में आता है वो, डाटाबेस अकाउंट मतलब किस से रिलेटेड, अकाउंट से रिलेटेड जैसे टैली का होता है, और सेल से रिलेटेड अलग अलग आते हैं, सॉफ्टवेयर से रिलेटेड आता है, कोई डिज़ाइनर है तो उसका एडोब क्रिएटिव क्लाउड होता है, तो वो सारे सॉफ्टवेयर की कैटेगरी होती है, तो वो आप दे सकते हैं। और वर्जन कौन सा है वो, और उसका कितना प्राइस आता है, तो इससे ये मेंटेन करना भी ईजी हो जाता है कि हमारा खर्चा कितना आता है सॉफ्टवेयर पे, तो हम फ्री रखें, ओपन सोर्स रखें या पेड रखें, कितना हम कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो ऐसे देखो क्रिएट कर दिया मैंने सक्सेस पे, दिखा भी दिया उसने। अब देखो यहाँ पे इंफॉर्मेशन और भी हम डाल सकते हैं, इंस्टॉलेशन से रिलेटेड ऐड कर सकते हैं कि हाँ चलो ये ऐड हो गया यूज़र के हिसाब से, हिस्ट्री भी उसकी वहाँ दिखा सकता है, दिखाता है जैसा कि।
तो ये आ गया है यहाँ पे। अब डिलीट करना है, रिमूव करना है कि चलो अब नहीं रहे हमारे पास ये लाइसेंस, अब हम नहीं ले रहे, हटा रहे हैं, तो वो हम सब कर सकते हैं और हिस्ट्री में जाके चेक भी कर सकते हैं। तो सॉफ्टवेयर समरी भी यहाँ पे मिल जाती है, जहाँ से आप डायरेक्टली उसको देख सकते हैं कि क्या मतलब है सॉफ्टवेयर, क्या कितने हैं कितने नहीं है, तो वो सारा इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आपको मिल जाता है। स्कैन सॉफ्टवेयर, एक एक चीज़ की सॉफ्टवेयर स्कैन कर लेगा सीधा कि कितने सॉफ्टवेयर क्या कैसे हैं, तो बहुत आसान होता है। अब ये सी, ये क्या है, manage business service in easy in a card layout. यहाँ पे क्या होता है, एक्सेस पॉइंट बिजनेस, बहुत सारा क्लस्टर में, फायरवॉल में, मतलब एक इजी आपको वे मिल जाता है यहाँ पे आप मैनेज करके देख सकते हैं एक एक चीज़। तो क्लस्टर वे में भी दिखाता है कि मतलब कौन किसको रिपोर्ट कर रहा है, ये लैपटॉप, ये सर्वर किससे कनेक्ट है, किधर से क्या मतलब मैनेज सर्विस हो रही है, तो वो सारी चीज़ें भी यहाँ पे दिखाता है। तो ये भी एक हम अब कंपनी का आर्किटेक्चर जो भी है, सारा डिज़ाइन सब समझना इजी हो जाता है। तो उसके लिए ये एक बनाया हुआ है। डाटा सेंटर से रिलेटेड है तो आप डाटा सेंटर से रिलेटेड आप यहाँ पे उसकी इंफॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं। वो डाटा सेंटर, डाटाबेस, सर्वर कौन सा किससे कनेक्ट है और कहाँ मतलब किधर वो मतलब उसे मैनेज कर रहा है, तो वो सारी चीज़ें मतलब कौन यूज़ कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें भी वो मैनेज हो जाती है इजीली, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन ये प्रोवाइड कराते हैं। यहाँ पे भी आईपी फ़ोन है, आईपीएस है, आईटी सर्विस है, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो ये आपने देख लिया यहाँ पे। ये ऑप्शन जो साइड में थ्री डॉट है यहाँ से आपको मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप और भी ऑप्शंस ओपन कर सकते हैं। तो ये इसकी बहुत अच्छा मतलब फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है। तो मैंने ये आपको यहाँ तक बता दिया। अब हमें क्या करना है इसके बाद, अब सीएमडी तक मैंने आपको दिखाया। यहाँ पे क्या है कि आ, इसके क्लस्टर वे में दिखा देता है। क्लस्टर मतलब आप समझ सकते हैं कि एक जैसे एक अलग ही मतलब डिज़ाइन के रूप में दिखाएगा वो। अब ये क्या है कि मैं एसक्यूएल डाटाबेस का नाम मतलब ऐसे कुछ भी मैं इनपुट कर रहा हूँ तो वो मैं दिखाने के लिए कर रहा हूँ कि आपको ये ऐसे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल करनी है इसकी, और क्या है, कितने यूनिट है, पावर कंजप्शन कितना होता है उसको रिलेटेड, मतलब उसका भी एक रिकॉर्ड रख सकते हैं कि आपका डाटा सेंटर है, आपके इतने सर्वर चलते हैं और इसका इतना कॉस्ट आता है, इतना सब कुछ, तो वो सब यहाँ पे आप फिल करके रख सकते हैं कि आपको अब ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा कॉस्टली पड़ता तो हम उसे कैसे मैनेज कर सकते हैं, क्लाउड पे बेटर है कि यहाँ बेटर है, वर्चुअली बेटर, तो वो सारा कुछ मेंटेन हो जाता है, आपको फाइंड आउट हो जाता है कि कॉस्ट क्या आ रही है और कैसे हम उसे मैनेज करें और कैसे कम कॉस्ट रखें। तो ये भी चीज़ एक मैनेज करने के लिए टास्क से रिलेटेड, मतलब फुल्ली कॉस्ट कंपनी की एक एक चीज़ को संभालना, कंट्रोल करना, ये सब चीज़ प्रोवाइड कराता है। तो ये बहुत ही बेस्ट है। तो ये एक एक चीज़ दिख रही है, आईपी देना कि क्लस्टर क्रिएट करते हैं। तो ये जैसा कि आपने देखा कि यहाँ पे कौन सा वो मतलब क्लस्टर है, माई का है, मैं माइक्रोसॉफ्ट का है, डाटाबेस का है, तो वो क्रिएट कर दिया उसने। तो ये देखिए क्लस्टर वे में बनाने के लिए था। तो यहाँ पे देखो छोटा सा अब मैं क्रिएट करूँगा तो इधर ये थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये नीचे को हाइड हो रहा है, ये साइड में प्लस माइनस वाला आइकन है, इससे छोटा बड़ा करके व्यूज़ को भी हम देख सकते हैं। काफ़ी नीचे हो गया। अब ये थोड़ा छोटा किया तो यहाँ पे दिख रहा है, थोड़ा मैं बड़ा करता हूँ तो ये इसके अब थोड़ा डीपली दिखेगा। अब मैंने सिर्फ एक एसक्यूएल ही क्रिएट किया था तो इसलिए ऐसा दिख रहा है। प्लस पे क्लिक करके हम इसके कनेक्शंस, किससे क्या कनेक्शन है क्या है, वो सारा हम वन बाय वन यहाँ पे ऐड कर करके इसे और मतलब प्रॉपर वे में समझा के किसी को भी समझाना हो समझा सकते हैं और दिखा सकते हैं, और ख़ुद को भी समझने में आसान रहेगा कि अभी तो ये ऐसे हमारा कनेक्टिविटी डिज़ाइन चल रहा है और तो इसको कैसे और मैनेज करना है, बढ़ाना है, तो बहुत ईजी हो जाता है ये चीज़। मतलब इतनी सारी चीज़ें सिर्फ एक ही में दिखाता है, one and only for all things. ये देखिए इस तरह से कुछ डिज़ाइन होते हैं कि आपको पीआर, ये क्या है कि पीओ वगैरह क्रिएट करने के लिए सारी चीज़ें हैं। क्रिएट पीओ मतलब आप कोई होता है कि आईटी का है, कोई एम्प्लॉय है, कोई अलग सेल्स में उसे माउस चाहिए, लैपटॉप में प्रॉब्लम है या कोई नया लैपटॉप चाहिए, तो वो क्या करता है, मेल करता है, फिर आईटी वाला उसे डालता है। तो एक एक यहाँ से एक एक प्रॉपर एक चलता है चेन। तो ये समझाने के लिए कि एक परचेज़ की न्यू रिक्वेस्ट डाली तो ये रिक्वेस्ट एडमिन को जाएगी, फिर एडमिन से क्या होगा कि वो अप्रूवल लेगा वो एडमिन, फिर उसका पीओ वगैरह आ जाएगा। तो एक एक करके वो फिर उसको मतलब परचेस करेगा, उसका जो डेट है, रिक्वेस्ट डेट क्या थी, ड्यू डेट क्या है कि कब तक चाहिए, तो वो सारा मैनेज हो जाता है। रिक्वेस्ट किसके द्वारा हो रहा है ये डाला जा सकता है, टेक्नीशियन और शिपिंग डिटेल की हाँ मतलब हमें किस एड्रेस पे वो चाहिए, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है इसमें। और सेव कर सकते हैं, तो कॉस्ट वगैरह भी हम ऐड कर सकते हैं इसकी। मैंने नेम नहीं डाला। यहाँ पे एक अच्छा ऑप्शन ये है कि आपको क्या चाहिए और कितनी चीज़ें चाहिए, तो वो वन बाय वन ऐड, जैसे माउस भी चाहिए, साथ के साथ कीबोर्ड चाहिए, साथ के साथ आपको लैपटॉप, रैम या मतलब कॉपी, बुक, पेन, वो आप ऐड कर सकते हैं और क्वांटिटी दे सकते हैं कि कितनी चाहिए और क्या प्राइस तक का आप रख सकते हैं, मतलब उसके प्राइस कितना रहना चाहिए, टोटल प्राइस भी दिखा देगा कि आपका कितना टोटल का आप इसे डालें। तो ये क्या होता है, कॉस्ट को आप जो भी है मैनेज करना इजी हो जाता है कि कितना इसकी कॉस्ट आ रही है, तो वो सारा कुछ। देखो अप्रूवर अप्रूव करने के लिए तो मैं यहीं से कर दे रहा हूँ, अदरवाइज़ क्या होता है अप्रूव वहाँ से होता है, जिसको एक्सेस होता है वो वहाँ उसके पास जब ये जाएगा, ऐड हम करते हैं, क्रिएट करते हैं, तो वो अप्रूव करेगा। अप्रूव करने के बाद वो यहाँ पे दिखा देगा कि हाँ चलो अप्रूव हो चुका है, पेंडिंग अप्रूवल पड़ा हुआ है, सर्विस रिक्वेस्ट। तो यहाँ पे क्या करते हैं, इस तरह से सर्विस रिक्वेस्ट हम दिखा सकते हैं एक एक चीज़। तो यहाँ पे बिल्कुल मेल लुक में दे रहा है, तो बहुत अच्छा इसका मतलब लुक है। अप्रूव देखो ऐसे उसके पास जाएगा रिक्वेस्ट के लिए तो वो अप्रूव करेगा और लिख देगा कि हाँ प्लीज़ परचेज या जो भी है, या इसका रिकॉर्ड मेंटेन करना है या कुछ होता तो मतलब जो भी वो लिख सकता है। और अप्रूव्ड हो चुका है, हिस्ट्री में भी दिखा रहा है, तो ये अप्रूव्ड का साइन आ गया, मतलब वो परचेज़ कर सकता है। तो परचेज़ फिर उसका का कॉस्ट वगैरह ये सारी एक एक चीज़ मेल के थ्रू मेंटेन भी हो जाएगी। क्लोज पीआर जब कंप्लीट हो जाए तो उसे क्लोज़ कर सकते हैं, या कैंसिल करना है कि नहीं आ, नहीं लेना है, कुछ और रीज़न आ गया कोई कि हमारे पास लैपटॉप है या कोई न्यू बंदा आ रहा है नहीं आ रहा है, तो ऐसे मतलब। अब मैं दिखा देता हूँ आपको कि इसमें मेल का ऑप्शन भी आता है। अब मेल तो कॉन्फ़िगर करना ही पड़ेगा, वरना मेल कैसे जाएगी। यहाँ पे हम कॉन्फ़िगर कुछ भी चीज़ डालते हैं तो उसको एक मेल भी तो जाएगी जिससे वो देख सके कि हाँ चलो एक नई रिक्वेस्ट आई है या कुछ भी आया, तो उसे वो कैसे चेक करेगा। तो उसके लिए उसको एक्नॉलेज के लिए हर एक एक चीज़ के लिए तो ये मेल कॉन्फ़िगर ज़रूरी है। तो ये बेसिक है नॉर्मल, आपकी मेल नेम जो भी है आपका मेल सर्व सर्विस नेम, आईपी है तो आईपी, वैसे तो डोमेन नेम ही होता है, वो डाल के सेंडर का नाम और रिप्लाई जिसको होगा वो उसका नाम, और प्रोटोकॉल कैसा एस एम टी पी है तो वो टी एल एस है तो यस करना है, अगर नॉर्मल है तो नो ही रहेगा। और पोर्ट क्या है, ट्वेंटी फाइव है, फोर सिक्स फाइव है, फाइव एट सेवन है वो। रिक्वेस्ट ऑथेंटिकेशन मतलब यूज़र नेम, जिस यूज़र के थ्रू आपको भेजना है तो उसका यूज़र नेम और पासवर्ड तो डालना पड़ेगा, तो वो आप यहाँ पे डाल दीजिए। मैं ऐसे एग्जांपल के लिए डाल दे रहा हूँ कुछ भी, तो ये डाल के आपको सेव पे क्लिक कर देना है। ये तो प्रॉक्सी के लिए खैर तो चेक भी कर सकते हैं आप यहाँ पे, ये भी अच्छा ऑप्शन है क्या कहीं गलत कॉन्फ़िगर तो नहीं है, तो आप टेस्ट कर सकते हैं कि आपका मेल सेंड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। इनकमिंग भी है यहाँ पे, इनकमिंग में भी सेम कॉन्फ़िगर करना है आपका पॉप आई मैप कौन सा सर्वर है तो उसके हिसाब से आपको ये कॉन्फ़िगर करना है एक एक चीज़। यहाँ पे पॉप आई मैप का एक एक डिटेल है और पोर्ट नंबर भी है, वो आप ऐड करके। और fresh mail every one minute, ये भी ऑप्शन है कि मेल कितनी देर में फ्रेश करेगा, चेक करेगा, वो सारी चीज़ें। ये उसका क्या होता है कमांड, मतलब आप क्या कमांड दे के उसे मेल सेंड करना चाहते हैं, तो वो भी सारे ऑप्शंस यहाँ पे हैं।
विद डिटेल कि आप कैसे उसे कर सकते हैं हेल्प के साथ। तो हेल्प कार्ड भी है। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको ए टू जेड बताई हैं जो बहुत ही हेल्पफुल है। वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई, मगर प्लीज़ आप देखते रहिएगा। अगर आपको कुछ और भी जानना है इससे रिलेटेड, ये इनफ नहीं है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो परचेज़ का देखो यहाँ दिखेगा, वो पीओ क्रिएट किया था, यहाँ शो करता। तो ये मतलब एडमिन डिपार्टमेंट से भी हो गया जो परचेज़ करता है, परचेज एडमिन डिपार्टमेंट, तो असेट्स जो मैनेज करते हैं। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे कॉन्टैक्ट भी आप ऐड कर सकते हैं, आपको कॉन्टैक्ट ढूँढने में सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन बड़ी इजीली मिल जाएगी। तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन भी है इसमें कि आप मतलब यहाँ पे आपको ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन सब चीज़ मिल जाती है। तो thanks for watch my video, और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो लाइक कर दीजिएगा अगर आपको अच्छी लगी है तो। Please bye bye, tata.